गुट मॉर्णिंग क्लास नाइन सब्चेक्ट में इसमें आपका सैकेंड चेप्टर बहुपत चनलाता है जिसमें एक साइज 2.4 का आज है फिप्ट पॉर्शन उसमें से आपकी में फर्स और थर्ड पार्ट आपको बताऊंगी सैकेंड और फॉर्थ आप सुजयन करेंगे ज तो याने त्री गाती बहुपत का गुड़ुट करना सीखागा अब त्री गाती बहुपत का गुड़ुट खंड़ गलगा आज है तकिन पहला कुशन बहुत ऊप्एजी और फॉर्संट बार इसमें क्या है 1 रॉर्स और 2 हम क्या करते हैं इस ट्याप्ट equalisoल करना के लिएte चार टम बनाएंगे चार पत बनाएंगे 1,2,3,4 इसमें हैं तो उसमें से अगर common आ रहे हैं तो ठीक है नहीं आएगा तो हम अच्छे बच्चे गुर्ण घंड करते हैं तो जैसे इसमें से तो easy है common आ रहे हैं यहां से और इससे हम x² common ले सकते हैं तो यहां अगर x² यानि ती पोगात देरी बार बच्ची किती एकार minus 2 अब मैंने इसमें पहले भी बताया था पहले प्रेकेट में x-2 है यहां x-2 बढाने के लिए हम minus 1 क्या ले रहे हैं यहां से common x-2 तो अब इन दोनों टर्म से आपका x-2 आ रहे है common तो पहले आले में क्या बचिया x² दूसरे आले स हमने x-2 common दिया minus 1 अब इसमें भी हमने सर्वसमी का पड़ी है 7 और 8 में कि since a²-b² is equal to होता है a-b into a plus b तो इसलिए यहां पर भी हम a, a की जगा x, b की जगा 1 रख दीजे तो x-1 into x plus 1 तो अतहा बहुपत के गुरंखंड़े क्या हो जाएंगे पहुपत x-3 minus 2x² minus x plus 2 के गुरंखंड क्या हो गें आपके यहां पर? x-1, x-2 और इसमें आपका थर्ड पार है x-3 minus 13x² plus 32x² plus 20 सबसे पहले दिये गए फ़रफ़त को हमने px मान लिया अगर आप देखते हैं इस वाले से आपका x² तो common आ रहा है तो bracket में क्या बचेगा? x² common x plus 13 अब यही bracket वाला इन दो टम से हम नहीं बना सकते हैं क्योंकि यहां पर x plus 13 नहीं बन सकता है तो यह आपकी गुरंखंड है इस तरह से नहीं होगी तो इसके लिए method होती है अगर 2 गुरणखंड हो गे क्या इसके लिए कि वह गती है तो डिए गाति दिद्धाना क्रूपत होता है तो 2 घॉरंखंड होंकροों होंगे 3 ठाबात दिद्धानाक् १ा जोनी स्बसिए गृयटपत हो दिद्धार मिता क्या था सबसे पहला से कि यहां पर लेट टो तो 20 के गुरन खंडे लिखेंगे अब हम, 20 के गुरन खंडे क्या क्या होंगे, देखे 20 में जिससे भाग जालेगे, 20 में जिसका भाग जाता है, प्लस और माइनस 1, तो नहीं हो सकते हैं, दूसरा, 20 में 2 का भी भाग जाता है, प्लस 2 से भी जा सकता है, माइनस 2 से भी जा सकता 3 से नहीं जाता है, 4 से जा सकता है, 5, 6 से नहीं जाएगा, 7 से नहीं जाएगा, 8 से नहीं जाएगा, 9, and 10, 11, 12, 13, 14, सीते किस से जाएगा अब आपका 20 तो ये हो गए आपके अचरपद के गुरंखन, फिर क्या करते हैं इसमें, करके यहां से अचरपद के मान हम देगे बहुपत में रखता हैं, जिसके लिए बहुपत का मान सुनने आएगा, वही उसका क्या ऊचाएगा, गुरंखन, लेकिन अगर हम देखें, यहां पर प्रतिय प्लस साइन है तो इसलिए पॉजिटिव संख्या रखे तो आपको यानि पॉजिटिव को रंखंडर रखे तो इसका मान जीरो नहीं आ सकता है तो इसके लिए क्या करेंगे Px में सबसे पहले माईनस वं से स्टार्ट करते है आपका कितना हो जाएगा P minus 1 is equal to minus 1 का cube plus 13 minus 1 का square plus 32 minus 1 plus 20 minus 1 का cube minus 1 minus 1 का square plus 1 यानि 13 into 1 हो गया minus 32 और plus 20 minus आलो का एक साँ चोड़ दीजी plus आलो को एक साँ तो यह जाएगा आपका 33 minus 33 कितना होगी आपको यहाँ पर 0 तो इसलिए हम यहाँ कह सकते हैं हमने x बजाबर minus 1 रखा तो 6 पर 0 आया तो इसको हम इदार ले जाएगे तो क्या बनेगा x plus 1 तो इसे हम कहेंगे x plus 1 P x का एक गुरन खंड है अब इसी में एक मैथड तो यह है कि आप यहाँ से negative नंबर को रखके और गुरन खंड भी निका सकते हैं इसी मेथड यह है जैसे मैंने minus 1 के लिए कि आप minus 2, minus 1, minus 5, minus 10, minus 20 के लिए भी करके गुरन खंड ग्याद कर सबते second method यह है आपकी यहाँ पर कि आप x plus 1 से इस बहुपद को भाग दीजे कैसे जो गुरन खंड आता है उससे हम बहुपद को भाग देते यहाँ पर देंगे x cube minus 13 x square plus 32 x plus 20 अब भाग देने की method लेखे सबसे पहले हम यहाँ पर सबसे बड़ी खाथ वाला पर बनाते हैं अगर सबसे बड़ी खाथ वाला बद पीछ में होता तो उसे हम पहले आगे लिखते तो यहाँ पर बहले आगी है x cube यहाँ से 1 को घटा ही कितना जाएगा 2 यानि हमें x की खाथ 2 से यहाँ गुड़ा करना होगा x square से x को गुड़ा करना होगा x cube x square को 1 से गुड़ा करेंगे तो x square अब भाग करते हैं तो आपको पता है minus हो जाता है तो यहाँ पर अगर plus sign है तो यहाँ minus होगा फिर इस sign को छोड़ जेते हैं हम एक sign इसका use करेंगे एक sign इसका यहाँ कोई संख्या नहीं होती है तो 1 यह दोनु के अंसे 13 13 देखें plus minus 1 कितना हो जाएगा 12 x square plus 32 x अब यहाँ पर हमें एक तो x square लाना है इसके साथ 12 लाना है और 12 x से इसको गुड़ा करें तो हम गुड़ा करते हैं गुड़ा करने में चल रासी की खाथ, बढ़ जाती है प्लस कितना हो जाएगा 12 x तो इस मान को यहां रख दीजे 12 x square plus 12 x minus कर दीजे cancel 32-12, 0 और 2x, फिर यहां से हम 20 लिखेंगे, तो अब 20x यह ए, एक से पहले से, तो सिर्फ आप इससे कोड़ा करोगे 20 से, अब इसमें यह चीज ज्यान रगना, कि सेस्वल हम इसा 0 आना चाहिए, 0 नहीं आएगा, वह खंडर करने हैं, तो आपकी प्रोब्लम हो जाए, तो आग अब यह एक से बराबन लिखते हैं, पहला जो जिससे भाग दिया है, यानि जो गुरंखंडा है था, इंटू जो भाग फ़ल हुआ है, अब इसकी मेतड़ ने आपको सिखाए थी तो यह गाती करने की, 20 अचर बद है, इसमें से आपको यहां चाहिए, इसके गुरंग के से 20 हो गया, 20 के ऐसे गुरंग कें, जिससे 12 आई, 20, x² गुंका हम लिखेंगे, 10x+, 2x+, 20 तो अब हो गया आपका, x+, 1, यहां से x common, तो क्या बचा, x+, 10, यहां से 2 common, x+, 10, तो अब आपका क्या बन जाएगा, x+, 1, x+, 10 हमने common ले लिया, x+, तो अग्दहाँ आप लिग लेंगे बहुपात की गुर्ण खंड बनाबर एक्स प्लस वन इन्टो एक्स प्लस टू इन्टो एक्स प्लस टैन